C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-11 Parimap aur Kshetrphal, पृष्ठ 225। 11.2.1। Aayat के भाग के रूप में Tribhuj. 8 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर भुजाओं वाला एक Aayat लीजिए। Aayat को विकर्ण के अनुदिश ऐसा काटिए जिससे दो Tribhuj प्राप्त हों। आकृति 11.7। आकृति 11.7। यहाँ एक Aayat दिया गया है जिसे एक विकर्ण दो त्रिभुजों में बांट रहा है। Aayat के माप हैं 5 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर। एक Tribhuj को दूसरे पर रखिए। क्या ये दोनों पूर्णतया समान माप के हैं? क्या आप कह सकते हैं कि दोनों त्रिभुजों का Kshetraphal बराबर है? क्या ये Tribhuj Sarwangsam भी हैं? इनमें से प्रत्येक Tribhuj का Kshetraphal कितना है? आप देखेंगे कि दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का योगफल Aayat के Kshetraphal के बराबर है। प्रत्येक Tribhuj का Kshetraphal बराबर 1/2 गुणा Aayat का Kshetraphal बराबर 1/2 गुणा कोष्ठकों में L गुणा B बराबर 1/2 कोष्ठकों में 8 गुणा 5 बराबर 40/2 बराबर 20 Varg सेंटीमीटर। अब एक 5 सेंटीमीटर भुजा वाला Varg लीजिए और इसे 4 त्रिभुजों में बांटिए, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। आकृति 11.8। आकृति 11.8। यहाँ एक Varg दिया गया है जिसमें दो विकर्ण एक दूसरे को आपस में काट रहे हैं और Varg को 4 त्रिभुजों में बांट रहे हैं। क्या चारों त्रिभुजों का Kshetraphal बराबर है? क्या वे एक दूसरे के Sarwangsam हैं? त्रिभुजों को एक दूसरे पर रख कर जांचिए। प्रत्येक Tribhuj का Kshetraphal क्या है? प्रत्येक Tribhuj का Kshetraphal बराबर 1/4 गुणा Varg का Kshetraphal बराबर 1/4 गुणा भुजा का Varg बराबर 1/4 गुणा 5 का Varg Varg सेंटीमीटर बराबर 6.25 Varg सेंटीमीटर।
पृष्ठ 226। 11.2.2 आयतों के अन्य Sarwangsam भागों के लिए व्यापीकरण। 6 सेंटीमीटर लंबाई और 4 सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक Aayat को दो भागों में बांटा गया है, जैसा आकृति में दिखाया है। आकृति 11.9। आकृति 11.9। यहाँ एक आकृति दी गई है जिसके माप हैं AE बराबर 2 सेंटीमीटर, BF बराबर 4 सेंटीमीटर, FC बराबर 2 सेंटीमीटर, CD बराबर 4 सेंटीमीटर और DE बराबर 4 सेंटीमीटर। Aayat को दूसरे कागज पर ट्रेस कीजिए और Aayat को EF के अनुदिश काटकर दो भागों में बांटिए। एक भाग को दूसरे पर रखिए और देखिए कि क्या वे एक दूसरे को पूर्णतया ढकते हैं। आपको इन्हें घुमाना भी पड़ सकता है। क्या ये Sarwangsam हैं? दोनों भाग एक दूसरे से Sarwangsam हैं। इस प्रकार एक भाग का Kshetraphal दूसरे भाग के Kshetraphal के बराबर है। इसलिए प्रत्येक Sarwangsam भाग का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा Aayat का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा कोष्ठकों में छह गुणा चार Varg सेंटीमीटर बराबर बारह Varg सेंटीमीटर। इन्हें कीजिए। नीचे दिए गए प्रत्येक Aayat जिसकी लंबाई 6 सेंटीमीटर और चौड़ाई 4 सेंटीमीटर है, Sarwangsam बहुभुजों से मिलकर बने हैं। प्रत्येक बहुभुज का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ पांच अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं। 11.3 Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal. हमें Varg और Aayat के अतिरिक्त बहुत से दूसरे आकार देखने को मिलते हैं। आप एक भूखंड का Kshetraphal कैसे ज्ञात करेंगे जिसका आकार Samantar Chaturbhuj जैसा है? आइए Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal प्राप्त करने की एक विधि ज्ञात करें। क्या एक Samantar Chaturbhuj को एक समान Kshetraphal वाले Aayat में रूपांतरित किया जा सकता है?
एक Samantar Chaturbhuj को काटिए। समांतर चतुर्भुज के एक शीर्ष से इसकी सम्मुख भुजा पर एक लंब खींचिए। आकृति ग्यारह दशमलव दस दो। इस Tribhuj को काट लीजिए और इस Tribhuj को समांतर Tribhuj की दूसरी भुजा के साथ रखिए। आकृति ग्यारह दशमलव दस तीन। पृष्ठ दो सौ सत्ताईस। आप कैसा आकार प्राप्त करते हैं? आप एक Aayat प्राप्त करते हैं। क्या Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बनाए गए Aayat के Kshetraphal के बराबर है? हाँ, Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर बनाए गए Aayat का Kshetraphal. Aayat की लंबाई और चौड़ाई क्या है? हमने देखा कि बनाए गए Aayat की लंबाई समांतर चतुर्भुज के आधार की लंबाई के बराबर है और Aayat की चौड़ाई समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई के बराबर है। आकृति ग्यारह दशमलव एक एक। यहाँ एक Samantar Chaturbhuj दर्शाया गया है जिसमें आधार बराबर लंबाई और चौड़ाई बराबर ऊंचाई है। अब समांतर चतुर्भुज का Kshetraphal बराबर Aayat का Kshetraphal बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई बराबर L गुणा B। लेकिन Aayat की लंबाई L तथा चौड़ाई B क्रमशः समांतर चतुर्भुज का आधार B और ऊंचाई h ही है। इस प्रकार समांतर चतुर्भुज का Kshetraphal बराबर आधार गुणा ऊंचाई बराबर b गुणा h। समांतर चतुर्भुज की किसी भी भुजा को आधार ले सकते हैं। इस भुजा पर सम्मुख शीर्ष से डाला गया लंब इसकी ऊंचाई कहलाती है। समांतर चतुर्भुज ABCD में DE AB पर लंब है। यहाँ AB आधार तथा DE समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई है। इस समांतर चतुर्भुज ABCD में BF सम्मुख भुजा AD पर डाला गया लंब है। यहाँ AD आधार तथा BF ऊंचाई है।
निम्न समांतर चतुर्भुजों के बारे में सोचिए। आकृति ग्यारह दशमलव एक दो। यहाँ ए से जी तक सात अलग-अलग समांतर चतुर्भुज दिए गए हैं। आकृतियों द्वारा घेरे गए वर्गों की संख्या को गिनकर समांतर भुजों का Kshetraphal ज्ञात कीजिए और भुजाओं को मापकर Parimap भी ज्ञात कीजिए। पृष्ठ 228। निम्न तालिका को पूरा कीजिए। तालिका के स्तंभ हैं समांतर चतुर्भुज, आधार, ऊंचाई, Kshetraphal, Parimap. ए पाँच इकाई, तीन इकाई, पंद्रह Varg इकाई, dash. B dash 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 dash. C dash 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 dash. D dash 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 dash. E dash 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 dash. F dash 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 dash. G dash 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 dash. आप देखेंगे कि इन सभी समांतर चतुर्भुजों का Kshetraphal तो समान है, परंतु Parimap अलग-अलग हैं। अब निम्न सात सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर भुजाओं वाले समांतर चतुर्भुजों को देखते हैं। आकृति ग्यारह दशमलव एक तीन। आकृति ग्यारह दशमलव एक तीन। यहाँ चार समांतर चतुर्भुज जिनके माप सात सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर हैं, दर्शाए गए हैं। पहले समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। दूसरे समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई तीन सेंटीमीटर है। तीसरे समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। चौथे समांतर चतुर्भुज की ऊंचाई चार सेंटीमीटर है। प्रत्येक समांतर चतुर्भुज का Parimap तथा Kshetraphal ज्ञात कीजिए। अपने परिणाम का विश्लेषण कीजिए। आप देखेंगे कि इन समांतर चतुर्भुजों का Kshetraphal अलग-अलग है, लेकिन Parimap समान है।
Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal ज्ञात करने के लिए आपको Samantar Chaturbhuj का आधार तथा संगत ऊंचाई को ज्ञात करने की आवश्यकता है। पृष्ठ दो सौ उनतीस। इन्हें कीजिए। निम्न समांतर चतुर्भुजों के Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ दो Samantar Chaturbhuj दिए गए हैं जिसमें एक आधार बराबर आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, दो आधार बराबर आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। भाग तीन। Samantar Chaturbhuj ए बी सी डी में ए बी बराबर सात दशमलव दो सेंटीमीटर और सी से ए बी पर लंब चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.